Hi friends, welcome to Sun Study. आज मैं अरिथमेटिक प्रैक्टिस के रूप में वन क्वेश्चन उसका सॉल्यूशन बताएंगे। एक कार निरंतर गति से P से Q तक यात्रा करती है। यदि इसका गति दस किलोमीटर पर घंटा बढ़ जाती तो यह दूर तय करने में एक घंटा कम समय लेती। यदि गति को दस किलोमीटर पर घंटा और बढ़ाई जाते तो यह पैंतालीस मिनट और कम होता। दोनों के बीच के दूर क्या है? ओके, जो आंसर है option C four twenty kilometre. Okay, solution देख देखेंगे। यदि क्या बोला, इसका जो है दस किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ जाता है, दस किलोमीटर। ओके, इसका सॉल्यूशन में पी क्यू का तो जो दूर है डिस्टेंस डी मानेंगे, डी टोटल टाइम जो है टी मानेंगे, स्पीड को एस मानेंगे। टाइम is equal to क्या होगा, डिस्टेंस बाय स्पीड। तो क्या दिया है, डिस्टेंस बाय स्पीड को फर्स्ट केस में दस किलोमीटर बढ़ा रहा है तो क्या होगा, S plus ten, speed plus ten. तो क्या हो रहा है, एक घंटा कम हो रहा है। इसमें से D by S plus ten करने से क्या हो रहा है, एक घंटा कम समय में तय कर रहा है। तो और क्या करना है, इसको एक घंटा को ऐड करने से टोटल टाइम आएगा distance by S plus ten plus जो बच गया एक वन आवर, तो क्या होगा ये टोटल टाइम। तो इसको वो क्या होगा, इसको बराबर होगा, ये दोनों को बराबर करने से क्या होगा, D by S minus D by S plus ten is equal to one. तो डी कॉमन करने से क्या होगा, one by S minus one by S plus ten is equal to one. D into L C M लेने से S into S plus ten by S plus ten minus S is equal to one. S को एस को काटने से ten into D ten D is equal to S into S plus ten होगा। तो ten D is equal to क्या होगा, S square plus ten S. इसको फर्स्ट इक्वेशन मानेंगे। सेकंड में क्या होगा, same T is equal to D by S, time is equal to distance by speed. Second case में क्या दिया, और टेन और दस किलोमीटर बढ़ाया, और दस किलोमीटर बढ़ाने से क्या होगा, S by S plus twenty. उसके बाद कितना टाइम बच गया था, वन फोर्टी फाइव मिनट्स और बच गया था। पहले वन आवर, उसके बाद forty five minutes, one hour forty five minutes, forty five minutes का आवर में कन्वर्ट करने से फोर्टी फाइव बाई सिक्सटी, तो फिफ्टीन थ्री जा फिफ्टीन फोर जा, तो D by S is S, इसको इस तरफ आने से क्या होगा, ये सॉरी डी था, D by S plus twenty is equal to one and three by four hour.
D common करने से क्या होगा, s into s plus ten को एल सी एम लेने से s plus twenty, s into one, s plus twenty minus s is equal to four one जा four plus three seven by four. S को एस को काटने से क्या होगा, d by twenty d by s into s s into s s square plus twenty s is equal to seven by four. इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करने से फोर ट्वेंटी जा eighty d is equal to seven s square plus seven twenty जा वन फोर्टी एस। इसको सेकंड इक्वेशन मानेंगे। तो यहाँ पे एटी डी था, यहाँ पे क्या आया टेन डी। इसको भी एटी डी करना है तो क्या करना है, into eight, eighty d is equal to eight s square plus eighty s. Okay, इसको अब अब क्या हो गया, दोनों इक्वल हो गया वन एंड टू इक्वेशन में। तो ये क्या होगा, ये दोनों भी इक्वल होगा। ये दोनों को इक्वल करने से eight s square first and second equation से eight s square plus eighty s is equal to seven s square plus one forty s. तो सेवन एस स्क्वायर इस तरफ आने से क्या आएगा, eight s square minus seven s square is equal to one forty s minus eighty s. One s square is equal to sixty s. Square को एस को काटने से एस is equal to क्या होगा, sixty means kilometre per hour. जो स्पीड आया सिक्सटी किलोमीटर पर आवर। जो फर्स्ट इक्वेशन क्या था, t equal to d by s is equal to d by s plus ten plus one. इसे में एस एस का प्लेस में सिक्सटी लेने से क्या आएगा, d by sixty is equal to d by sixty plus ten plus one. D by sixty minus, ये इस तरफ आने से माइनस होगा, d by seventy is equal to one. Then क्या आएगा, डी कॉमन करने से सेवेंटी सिक्सटी का एल सी एम क्या था, फोर ट्वेंटी, सिक्सटी सेवन जा सेवन, सेवेंटी सिक्स जा सिक्स, माइनस है तो माइनस लिया, तो क्या होगा इसका बराबर one, seven minus six one, d by four twenty is equal to one. तो डी is equal to क्या होगा, फोर ट्वेंटी। ओके, तो हम लोग को क्या चाहिए था, डिस्टेंस ही चाहिए था पी एंड क्यू का, जो कितना आया फोर ट्वेंटी किलोमीटर। तो क्या था ऑप्शन, ऑप्शन सी था। Okay friends, thanks for watching. Please like, share and subscribe.